Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
उत्तराखंड के रानीखेत में भारत और अमेरिका के सैनिकों ने साझा अभ्यास के समय रात के अंधेरे में गोलियां बरसाई। दोनों देशों की सेनाओं ने आतंकवाद से निपटने के लिए ये अभ्यास किया, जिसके तहत दोनों देशों के सैनिकों ने सटीक निशाना लगाने की प्रैक्टिस की। इस बीच अमेरिकी सैनिक भारतीय सैनिकों को आधुनिक हथियार चलाने की ट्रेनिंग देते दिखाई दिए।
The practicing has been amazing with the Indian Army. I've learned a lot about their army and their, their weapons.
इस साझा अभ्यास के समय सैनिकों ने रस्सी की मदद से पहाड़ों पर चढ़ने की ट्रेनिंग भी की। इसके अलावा इस अभ्यास के समय पहाड़ पर आतंकियों का एक दिखावटी ठिकाना बनाया गया, जिसे नष्ट करने के लिए भारतीय सैनिकों ने एक ऑपरेशन को अंजाम दिया।
Truly understand the strength of the Indian Army. As you saw in this demonstration today, those are amazingly fit soldiers.
सोलह सितंबर से उनतीस सितंबर तक चलने वाले इस अभ्यास को युद्ध अभ्यास दो हज़ार अठारह नाम दिया गया, जिसमें दोनों देशों के सात सौ सैनिकों ने हिस्सा लिया।
दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मुलाकात के बाद बिहार में सीटों के बंटवारे का मुद्दा फिर चर्चा में आ गया। सूत्रों के मुताबिक बैठक में दोनों नेताओं के बीच सीटों के बंटवारे पर चर्चा हुई, लेकिन इस बातचीत के दौरान क्या तय हुआ, बीजेपी ने इसे अभी भी राज रखा है।
बिहार में मिशन फोर्टी है, चालीस की चालीस सीट एन डी ए जीते, कौन कहाँ लड़े ये महत्वपूर्ण नहीं है।
तो वहीं सीटों के बंटवारे के मुद्दे पर जे डी यू ने भी साफ कर दिया कि बिहार में उनकी पार्टी सम्मानजनक सीटों पर ही समझौता करेगी।
हमारे नेता ने साफ तौर में कह दिया कि सम्मानजनक समझौता हो गया राष्ट्रीय राज्य कार्यकारिणी के बैठक में। तो मामला कहाँ बनता है, याचना करने नहीं गए हैं।
सूत्रों का दावा है कि जे डी यू बिहार में बीजेपी के बराबर लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन बीजेपी की तरफ से जे डी यू को बारह सीटों का ऑफर दिया गया। इसके अलावा जे डी यू को झारखंड और यू पी की एक एक सीट का भी ऑफर दिया गया। उधर जे डी यू और बीजेपी के बीच सीटों के बंटवारे पर फंसे पेच की खबरें सामने आने के बाद विपक्ष भी हमलावर हो गया और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की स्थिति पर तंज कसते हुए उन्हें मजबूर करार दे दिया।
कल अमित शाह जी के पास उनको ठेहुनिया देने का और गोड़पड़िया करने का क्या आवश्यकता पड़ा, क्या दरकार था?
एन डी ए के बीच मची अंदरूनी खींचतान पर कांग्रेस भी निशाना साधने से नहीं चूकी।
तो ये जो बार्गेनिंग हो रहा है, मैं समझता हूँ निश्चित रूप से कहीं न कहीं नीतीश कुमार जी की लाचारी और बीजेपी के समक्ष उनके आत्मसमर्पण को प्रदर्शित करता है।
विपक्ष ने सीट बंटवारे के बहाने एन डी ए में बिखराव की भी भविष्यवाणी कर दी।
मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी नेता बाबूलाल गौर ने एस सी एस टी act के बहाने इशारों में अपनी सरकार पर तंज कसा। बाबूलाल गौर ने आरोप लगाया कि सवर्ण समाज के साथ न्याय नहीं होने पर वो बीजेपी से खफा है। अगर जल्द उनकी नाराजगी दूर नहीं की गई तो आगामी विधानसभा चुनावों में पार्टी को इसके गंभीर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। शिवराज सरकार पर निशाना साधते हुए बाबूलाल गौर ने महाभारत का जिक्र किया और न्याय न मिलने की हालत में महाभारत के युद्ध का उदाहरण भी दिया।
उन्हीं के वोटों से हम जीतते हैं, सामान्य वर्ग के वोटों से। वो हमारे विरोधी नहीं है, वो हमसे इसलिए नाराज है कि तुम तुम न्याय नहीं कर रहे। जैसे भीष्म पितामह खामोश बैठे रहे और जुआ होता रहा, क्या हुआ? युद्ध हुआ, महाभारत हुआ, उसका अंत अच्छा नहीं हुआ उसका।
पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों की वजह से लोग अब सी एन जी की ओर रुख करने लगे हैं। दिल्ली एन सी आर में सी एन जी की सप्लाई करने वाली सरकारी कंपनी आई जी एल यानी इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के आंकड़ों के मुताबिक बीते एक साल में सी एन जी से चलने वाली गाड़ियों का इस्तेमाल तेजी से बढ़ा है। इस एक साल में पेट्रोल और डीजल गाड़ियों में सी एन जी किट लगवाने वाले लोगों की तादाद हर महीने के पंद्रह सौ से बढ़कर तीन हजार तक पहुंच गई। बताया गया कि तेल की महंगाई से परेशान लोग हल्की व्यापारिक गाड़ियों, लाइट कमर्शियल व्हीकल्स और ट्रकों तक में सी एन जी किट लगवा रहे हैं। सी एन जी से गाड़ी चलाने का खर्च पेट्रोल के मुकाबले साठ प्रतिशत और डीजल के मुकाबले चालीस प्रतिशत कम कम लगता है। आई जी एल के मुताबिक दिल्ली में सी एन जी की खपत रोजाना पंद्रह प्रतिशत बढ़कर इकतीस लाख किलो हो गई, जो पहले सत्ताईस लाख किलो थी। सी एन जी की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए आई जी एल की योजना दिल्ली एन सी आर में साठ नए फिलिंग स्टेशन खोलने की है। फिलहाल दिल्ली एन सी आर में सी एन जी फिलिंग station की कुल गिनती चार सौ बावन है।
हिमाचल प्रदेश के सिरमौर में एक स्कूल के तेरह बच्चे फल खाने से बीमार पड़ गए। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर में एक स्कूल के तेरह बच्चे फल खाने से बीमार हो गए, जिन्हें इलाज के लिए आई जी एम सी रेफर किया गया। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में मणिकर्ण घाटी में पैंतीस होटल और रेस्टोरेंट समेत अन्य प्रतिष्ठान सील कर दिए गए। यू पी के गाजियाबाद में आपसी विवाद में अपने साले को गोली मारने के मामले में फरार चल रहे आरोपी ने भी खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। यू पी के आजमगढ़ में पुलिस और आबकारी विभाग की टीम ने अवैध तरीके से शराब बनाने की फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया और बड़ी मात्रा में कच्चा माल बरामद किया। यू पी के बागपत में आठ साल की मासूम बच्ची की हत्या से हड़कंप मच गया और परिजनों की शिकायत पर पुलिस मामले की जांच में जुट गई। उत्तराखंड के देहरादून में एक रेस्टोरेंट में छापेमारी कर नकली दवाइयों का जखीरा बरामद कर तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। उत्तराखंड के हल्द्वानी में तीन साल की बच्ची के रेप की कोशिश का मामला सामने आया, जिसमें पुलिस ने पॉक्सो के तहत केस दर्ज किया।
सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे मैसेज में दावा किया गया कि जिस पुलिस से लोगों को इंसाफ की उम्मीद रहती है वो पुलिस अब लोगों का मनोरंजन करने में जुटी है। वायरल मैसेज में ऐसा लिखने के पीछे एक लड़की का वीडियो बताया गया जिसमें वो खाकी वर्दी में अलग अलग कार्टून कैरेक्टर की आवाज निकालती दिख रही। जिसके बाद वीडियो की सच्चाई का पता लगाने के लिए न्यूज़ अठारह ने इसकी पड़ताल की। सोशल मीडिया पर इस वीडियो के साथ ये मैसेज तेजी से फैलाया गया कि लोगों को इंसाफ दिलाने वाली पुलिस अब लोगों का मनोरंजन कर रही है।
तुम्हें अपना होमवर्क रोज करना चाहिए। अगर तुम अपना होमवर्क रोज नहीं करोगे तो तुम एक अच्छे बच्चे नहीं कहलाओगे।
इस वायरल मैसेज के साथ जिस वीडियो को शेयर किया गया उसमें एक लड़की पुलिस की वर्दी में अलग अलग कार्टून कैरेक्टर की आवाज की नकल उतारती नजर आई। इस महिला पुलिसकर्मी का सिर्फ यही वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल नहीं हुआ, इस तरह के कई और वीडियो लोगों की तरफ से शेयर किए गए।
अगर आपने अगली बार से शिमला में
करते हुए लिखा कि भाई ऐसी कलाकार पुलिस में क्या कर रही है, क्या जबरदस्त नकल करती है कार्टून्स की।
हालांकि कई लोगों ने इन वीडियो पर आपत्ति भी जताई, जिसके बाद न्यूज़ अठारह ने वायरल हो रहे वीडियो में दिख रही लड़की से संपर्क करने की कोशिश की और वायरल वीडियो के सच का पता लगाया। पड़ताल में सामने आया कि अलग अलग कार्टून कैरेक्टर की आवाज निकालने वाली लड़की का नाम खुशबू अत्रे है और वो पुलिस विभाग में नहीं बल्कि एक कलाकार है।
वो मेरे कैरेक्टर का है। The the character I am playing in that web series is a Haryanvi cop.
Khushboo Atre का यूट्यूब चैनल भी है, जिसके जरिए वो अपने कई वीडियो को लोगों तक पहुंचा चुकी हैं। यानी वायरल हो रहा वीडियो सही है, अलग अलग कार्टून कैरेक्टर की आवाज निकालने की बात भी ठीक है, लेकिन यह दावा गलत है कि वीडियो में दिख रही लड़की पुलिस विभाग में है।
यूपी के फतेहपुर में एक पति अपनी घायल पत्नी को गोद में उठाकर कलेक्टर के दफ्तर पहुंचा। दावा है कि वो आदमी अपनी पत्नी की मेडिकल जांच करवाने के लिए कई दिनों से भटक रहा है, लेकिन उसकी पत्नी की मेडिकल जांच नहीं की गई। पीड़ित आदमी ने फतेहपुर और कौशाम्बी के जिला अस्पतालों के प्रबंधन पर उसे इन दोनों अस्पतालों के बीच भटकाने के लिए मजबूर करने का आरोप लगाया।
कौशाम्बी हम लोग कल गए और कल वहाँ से वापस फिर आ गए, कोई डॉक्टर नहीं मिला। वहाँ से वापस आए यहाँ, यहाँ पे कुछ काम नहीं हुआ। हम लादे लादे फिर रहे मरीजों को।
दावा है कि पिछले चार दिनों तक भटकने के बाद जब पीड़ित की पत्नी की मेडिकल जांच नहीं हुई तो वो परेशान होकर कलेक्टर के पास पहुंचा। कलेक्टर ने कौशाम्बी अस्पताल को महिला की मेडिकल जांच करने के निर्देश दिए और उन्हें अपनी तरफ से एम्बुलेंस भी मुहैया करवाई गई। बताया गया कि पीड़ित की पत्नी और उसके परिवार के कुछ सदस्य जमीन को लेकर हुए दो पक्षों के बीच विवाद में गंभीर रूप से घायल हो गए थे।
दिल्ली में ओडिशा पुलिस ने कोणार्क के सूर्य मंदिर को लेकर विवादित बयान देने वाले ब्लॉगर अभिजीत अय्यर को गिरफ्तार कर लिया। आरोप है कि अभिजीत अय्यर ने सोशल मीडिया पर विवादित वीडियो अपलोड किया था, जिस पर हंगामा मचने के बाद ओडिशा पुलिस ने लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने के इल्जाम में अभिजीत अय्यर को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने आरोपी से दिल्ली के निजामुद्दीन थाने में पूछताछ की और उन्हें कोर्ट में पेश किया। सुनवाई के बाद अदालत ने एक लाख रुपए के मुचलके पर आरोपी को अंतरिम जमानत दे दी।
क्या केस दर्ज हुआ है, किसने करवाया है, किस धाराओं में करवाया है, ना अभिजीत को बताया गया है, ना अभिजीत को एफ I R की कॉपी दी गई है जो कॉन्स्टिट्यूशनल उनका राइट है।
अभिजीत अय्यर ने कुछ दिन पहले कोणार्क मंदिर के सामने खड़े होकर एक वीडियो बनाया और इसे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। आरोप है कि इस वीडियो में अभिजीत ने मंदिर को लेकर आपत्तिजनक शब्द कहे, जिन्हें पूरी तरह सुनाया भी नहीं जा सकता।
नमस्ते भाइयों और बहनों, मैं उड़ीसा का मशहूर कोणार्क टेम्पल में हूँ। मैं बस ये बोलना चाहता हूँ, ये टेम्पल नहीं है।
मामला तूल पकड़ने के बाद ओडिशा विधानसभा में इस मुद्दे पर विशेषाधिकार प्रस्ताव लाकर आरोपी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की गई।
यूपी के मुजफ्फरनगर में गहनों की एक दुकान में ग्राहक बनकर पहुंची कुछ महिलाओं पर करीब चालीस लाख के गहनों की चोरी करने का आरोप है। दावा है कि उन महिलाओं ने बुर्के का फायदा उठाकर चोरी की घटना को अंजाम दिया, जिसकी तस्वीर सी सी टी वी फुटेज में साफ दिखाई दी। दावा है कि ये महिलाएं सोने के गहने खरीदने के बहाने वहां पहुंची थी। वीडियो में दिखा कि दुकानदार का ध्यान हटते ही बुर्के में बैठी एक महिला ने गहनों का एक डिब्बा अपने बुर्के के अंदर छिपा लिया।
का डब्बा था जिसमें लगभग सवा किलो सामान था सोने को उठा के बुरके के अंदर रख लिया।
चोरी की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घटना की जांच शुरू कर दी।
मुकदमा लिख लिया गया है, तफ्तीश की जा रही है।
गिरफ्तारी अभियुक्तों का पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है।
आरोप है कि महिलाएं दो समूह बनाकर पूरी तैयारी से वहां पहुंची थी और करीब चालीस लाख के गहनों पर हाथ साफ कर दिया।
कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी ने बीजेपी पर राज्य में तख्ता पलट की साजिश का सनसनीखेज आरोप लगा दिया। यही नहीं, उनका आरोप तो यह भी है कि बीजेपी इसके लिए सेना के विमान का भी इस्तेमाल कर सकती है। लेकिन कुमारस्वामी आरोपों तक नहीं रुके, बल्कि उन्होंने जनता को बगावत के लिए उकसाने तक की चेतावनी दे डाली।
ಒಂದ್ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪನವರಿಗೆ, ಇದೇ ತರ ಸರ್ಕಾರ ನಡೆಸ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದಕ್ಕೆ ಡಿಸ್ಟರ್ಬ್ ಮಾಡ್ತಾ ಹೋದ್ರೆ.
जाहिर है कुमारस्वामी की यह धमकी बड़ी थी, लिहाजा पलटवार करने में कर्नाटक बीजेपी ने भी देर नहीं लगाई और ट्वीट किया कि कुमारस्वामी, हम आपको राजनीतिक धमकियां नहीं देने का सुझाव देते हैं। याद रहे, कन्नड़ लोगों ने बी एस येदियुरप्पा और बीजेपी के लिए वोट दिया, लेकिन आपने जनादेश छीन लिया। अगर आपको लगता है कि आप इस तरह से राजनीतिक धमकी देकर हमें रोक सकते हैं तो आप गलतफहमी में हैं। बीजेपी के खिलाफ कुमारस्वामी का यह धमकी भरा बयान कर्नाटक में कांग्रेस और जे डी एस की सरकार बनवाने वाले नेता डी के शिवकुमार पर ई डी का केस दर्ज होने के बाद आया है।